जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Education Key86 में और रुख करते हैं बिहार की तरफ। अभी जो न्यूज़ का पोस्टर आपने देखा है, इसको ये मत समझिएगा कि जो बीपीएससी से नियुक्त शिक्षक हुए हैं टीआरई थ्री के, उनकी चर्चा हो रही है। नहीं, ये चर्चा हो रही है उनकी जो सक्षमता परीक्षा पास करके उत्तीर्ण हुए हैं और वो अब यहाँ पर विशिष्ट शिक्षक बनने जा रहे हैं। दोस्तों, ये अपडेट आना शुरू हो चुका है नियुक्ति पत्र वितरण कार्यक्रम को लेकर, जहां पर 200 लोगों को तो बिहार में माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा नियुक्ति पत्र बांटा जाएगा और ये एक औपबंधिक नियुक्ति पत्र होगा। आपको बता दें, इसके बाद भी आप लोगों की जांच होती रहेगी, डॉक्यूमेंट्स चेक चलते रहेंगे और इसलिए इसको औपबंधिक बताया जा रहा है। अब आपको बता दें कि हर एक जिले का यहाँ पर औपबंधिक नियुक्ति पत्र भी बंटना शुरू हो चुका है, लेकिन ये सूचना क्या कहती है और कैसे कैसे कार्यक्रम का यहाँ पर जो है विस्तारण किया जा रहा है सभी जिलों में, ये देखिएगा। तो कटिहार जिले से ये अपडेट आया है। पहले तो आपको बता दें कि जो विद्यालय विशिष्ट नियमावली 2023 के प्रावधानों के तहत सक्षमता परीक्षा उत्तीर्ण काउंसलिंग पूर्ण करने वाले स्थानीय निकाय शिक्षकों को विशिष्ट शिक्षक के रूप में 20 नवंबर को जिला में औपबंधिक नियुक्ति पत्र वितरित किए जाने की पृष्ठभूमि में ये आदेश दिया जा रहा है। तो ये आपको बता दें कि 20 नवंबर को आप लोगों को क्या है तो नियुक्ति पत्र मिलने वाला है। पहली चीज, राज्य स्तरीय मुख्य कार्यक्रम अधिवेशन जो कि भवन पटना के सभागार में आयोजित हो रहा है, जहां पर आयोजन के उपरांत जिले के लिए चयनित जो 200 स्थानीय निकाय शिक्षकों के द्वारा सक्षमता परीक्षा उत्तीर्ण और सफलतापूर्वक काउंसलिंग करवा चुके हैं, उन लोगों को ही बुलाया गया है, 200 लोगों को, जिनको अधोहस्ताक्षरित के लिए स्तर पर कार्यक्रम के आयोजन का औपबंधिक नियुक्ति पत्र वितरण किया जाना है। और शेष सभी जिलों में सभी शिक्षकों को औपबंधिक नियुक्ति पत्र का वितरण सभी संबंधित प्रखंड मुख्यालय से किया जाएगा। तो देखिए, ये जिला जो है कटिहार का अपडेट है और ये आपका प्रोसेस है, कैसे कैसे आपका जो है वितरण किया जाएगा। सक्षमता परीक्षा और पास और काउंसलिंग पूर्ण कर चुके स्थानीय निकाय शिक्षकों में से 200 को तो आयोजन स्थल पर बुलाया जा रहा है, यानी कि पटना बुलाया जा रहा है। और गांधी उच्च विद्यालय जो कि न्यू कॉलोनी कटिहार में है, सह औपबंधिक नियुक्ति पत्र वितरण वहां भी किया जाएगा। तो जो लोग वहां पे हैं वहां पे जो है जाएंगे अपना नियुक्ति पत्र लेने, जो कटिहार से हैं, ठीक है। 200 जो विशिष्ट शिक्षक हैं उनको बैठने की व्यवस्था, पेयजल, अल्पाहार व्यवस्था जिला शिक्षा पदाधिकारी कटिहार के द्वारा सुनिश्चित किया जाएगा और यहाँ पर जो है इनको नियुक्ति पत्र बांटा जाएगा। तो ये जिला आपका कटिहार का अपडेट है, ठीक है। इसके लिए आपको जो है जो जिलाधिकारी हैं, जिला शिक्षा पदाधिकारी हैं, उनको कुछ कुछ कार्य सौंपे गए हैं। इन कार्यों के बारे में यहाँ पे अपडेट दिया गया है, ये जानकारी यहाँ पे है, ठीक है। अब देखिएगा तो प्रखंड स्तर पर जो है नियुक्ति पत्र वितरण की व्यवस्था तो है ही, यहाँ पर जिला शिक्षा पदाधिकारी कटिहार के जो प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी हैं वो यहाँ पर जो है ये अनुपालन करेंगे जिला शिक्षा पदाधिकारी कटिहार को लेकर, यानी कि इन्हीं की देखरेख में सारी चीज़ें होंगी। 18 नवंबर तक संबंधित प्रखंड जो है शिक्षा पदाधिकारी को उपलब्ध कराया जाएगा, जो कि प्रखंड नियुक्ति पत्र पैकेट तैयार करके भेजा जाएगा इनको, और ये बांटेंगे। ये नियुक्ति पत्र 20 तारीख को बांटेंगे, फिर 18 को इनको मिल जाएगा, ये 20 तारीख को आपका नियुक्ति पत्र बांटेंगे। तो ये सूचनाएं यहाँ पे दी गई है जिला कटिहार के लिए। फिर वैसे ही जिला रोहतास के लिए, जो कि सासाराम जिला मुख्यालय है इसका, और उसके लिए भी अपडेट दिया गया है, यहाँ पे देख सकते हैं। इनको भी 18 और 19 तक जो है अपने प्रखंडों से संबंधित औपबंधिक नियुक्ति पत्र जिला कार्यक्रम पदाधिकारी से प्राप्त हो जाएगा और निर्धारित तिथि यानी कि 20 नवंबर को प्रखंड संसाधन केंद्र में समुचित व्यवस्था करते हुए औपबंधिक नियुक्ति पत्र सुनिश्चित करके यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। तो ये जिला रोहतास का अपडेट आ चुका है, ये जिला दरभंगा का अपडेट आ चुका है, देख सकते हैं प्रखंड का नाम इनका दिया गया है। इन प्रखंड में इन तिथियों को जो है वितरण की तिथि बताई गई है, तो ये वितरण की तिथि 10 दिसंबर तक चलने वाला है। ये तो एक चीज़ यहाँ से क्लियर हो जाता है यहाँ पे आपको। और ये कक्षा 1 से 5 और 6 से 8 के लिए यहाँ पर नियुक्ति पत्र इनका बंटने वाला है। तो ये अपडेट है जी दोस्तों किस जिले का, तो जिला दरभंगा का अपडेट है। और फिर जिला भागलपुर का भी अपडेट सेम आया है यहाँ पर 18 नवंबर तक यहाँ पे बाकी दे दिया जाएगा। और गूगल मीट जूम मीटिंग के माध्यम से ये कुछ बैठक आयोजित की जानी है, जिसकी सूचना यहाँ पे वीसी लिंक दिया जाएगा आप लोगों को, जिला शिक्षा पदाधिकारी को। तो इसके बारे में सूचना यहाँ पे अपडेट की गई है। तो 20 नवंबर को आप लोग को नियुक्ति पत्र मिलने वाला है, ये जिला भागलपुर का ही है। और ये अपडेट जो है हमें जितना मिल पाया है वो हम आप तक साझा कर रहे हैं। और आप लोग जो है ई शिक्षा पोर्टल पर जाकर अपने अपने जिलों का भी सारा विवरण चेक कर सकते हैं। तो ये सारी सूचनाएं थी दोस्तों, जो कि शिक्षक, नियोजित शिक्षक, विशिष्ट शिक्षक बनने जा रहे हैं, उनके नियुक्ति पत्र के वितरण का कार्यक्रम यहाँ पे शेड्यूल कर दिया गया है और सभी जिलों से लेटर आना शुरू हो चुका है। ऐसे ही पल पल अपडेट के लिए चैनल से जुड़े रहें। बाकी और भी अपडेट है जो कि बिहार के शिक्षा जगत से है, जहाँ पे नई वैकेंसीज के अपडेट लेकर आ रहे हैं। तो आप हमारे Website की एजुकेशन डॉट इन, ये वेबसाइट है हमारा, है ना, इस वेबसाइट पे विजिट करते रहें। लेटेस्ट जॉब यहाँ पे आपको मिलेगा और आपको इसके अपडेट जो है हम लोग आपको अपने व्हाट्सअप चैनल पे भी दे रहे हैं, तो आप हमारा व्हाट्सअप चैनल ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ से आपको लगातार नई वैकेंसीज के अपडेट का लिंक जो है हम शेयर भी कर दे रहे हैं। साथ ही साथ दोस्तों जो भी अपडेट आ रहे हैं हम आप तक साझा भी कर रहे हैं, बिहार शिक्षक भर्ती से, रेलवे वैकेंसी से या अन्य कोई भी वैकेंसीज है ऑल इंडिया लेवल पे, वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। और योजनाओं से संबंधित जानकारी भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। तो आप लोग आइए विजिट कीजिए की एजुकेशन डॉट इन का वेबसाइट, और आप हमें Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं। यह Instagram का लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है। जय हिंद।